नमस्ते फैंट्स मैं मजली का फूर कलेक्शन में आप सब्सक्राइब कराएं जिसे हम बहुती किसी लिटर पर बना सकते हैं आप इसे एक बद खाएंगे तो खाते ही रहे जाएंगे जिली स्टार्ट के मज़डर सी आइस क्रीम को बनाने के लिए मैंने तीन तरह की क्रीम लि अईस क्रीम। बनाने के लिए मैं तीनतरे की क्रीम की जरूरत है जो की बहुती टेस्टी बनती है। अब मैं यहां यहां पर डॉँनेके लेवगे इसे हम रफ़ङे जॉप कर लेंगे तो इस तरह से यहां पर मैंने दो कोल लिया है ताकि मेरी जो आइस क्रीं में काफी क्योंकि मुझे इसमें स्ट्रॉंग फ्लिवर पसंद है तो आप कम जादा अपने टेस्ट के कोडिंग कर सकते हैं थोड़ी सी में यहां पर मलाई बचा लूंगी उसे हम चंक्स में डालेंगे और बाके की जो यह मलाई जो हम रफली चॉप कर रहे हैं इसे हम एक मिक्सर जार म बाका पाणी होता है वह भी डालके इसे पीस लेंगे तो 200 ग्राम के करीब मैंने यह मलाई लिए साथ मं हम पीसने के लिए 50 ml के करीब हम इसमें पाणी डालेंगे ज्यादा पाणी डालने से जो हमारी आईस करीम है इसमें आइस क्रिसल्स जम सकते हैं तो इस तरह से कम से कम हम इसे अच्छे से पीस लेंगे और साथ में थोड़ी सी जो मलाई बचाई थी जिसे हम बाद में चंक्स के रूप में डालेंगे तो इसे एकदम फाइन चॉप कर लेंगे जितना फाइन आप से चॉप करेंगे खाते वक्त यह मुझ में आते हैं बहुत ही बढ़िया इसका ट बोल लेंगे उसमें सबसे पहले हम नॉन डेरी विपिंग क्रीम लेंगे और इसे एक मिक्सर से अच्छे से बीट कर लेंगे तो मैं यहां पर हैंड ब्लेंडर ले रही हूं बहुत ही आसानी से विप हो जाती है और इसका वॉल्यम भी बढ़ जाता है मैं अलड़ी अपने पूरा डिटेयल वीडियो दे चुक हैं किस तरह से नॉन डेरी विपिंग क्रीम को विप किया जाता है तो अब हम यहां पर यह डाल देगे और सात ही हम यहां पर अमौल फ्रेश कृम भी डाल देंगे जो कि हमने पहले से ही नाप के रख रखी थी तो आप इंग्रिदेंट सकती हैं तो इस तरह से mix करने के बाद में अब हम यहां पर जो हमने मलाई और पानी को मिला के पीछ यहां पर आया मिक्षर इसमें डाल देंगे तो इस तरह से से काफी थेख यह तो आप इसे skip भी कर सकते हैं और इन सभी चीजों को हम अच्छे से mix कर लेंगे तो एक मिनिट में हमारा यह mix हो गया तो करीब दस मिनिट में हमारी पूरी आईस क्रीम बनकर तयार हो जाती है आप देख सकते हैं कितना भढ़िया इसका मिक्षर बनाया है बहुती क्रेमी है और इस तरह से तयार मिक्षर को हम किसी एक एट-एट कंटेनर में डाल देंगी ध्यान रखें जब भी आप आइसक्रीम जमाएं इसे एक एट-एट कंटेनर में ही डालें ताकि इसके अंदर आइसक्रीसल्स ना है क्योंकि हमें इसे फ्रीजर में रखना पड़ता है और इस तरह से हमारी आइसक्रीम बहुती अच्छी बनेगी इसे ढखकन लगा के करीब 8 गंटे के लिए आप डीफ फ्रीजर में सेट होने के लिए रख दीजिए और जब आपको खाना है इसे आप डीफ फ्रीजर से निकालें और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी से हमारी आइसक्रीम जम चुकी है अब हम इसे स्कूप आउट करेंगे तो बहुत ही अच्छी स करके देख सारह बूल जाएंगे बहुत ही यमी टीस्टी लगती है और सबसी बड़ी बात है बहुती सिंपल तरीके से मैंने आपको यहां बनाना बताया थैं इस रेक्सिप लाए करें अपने एक्स्पियेशमें में कमेंट चुक में जरू शेयर करें। मिलते हैं नहीं रेसिपी के साथ थेंक यू